UPPCS prelims 2020 test number nine है, पढ़िए वो जो परीक्षा में आए तो टेस्ट नंबर नाइन है। इसके पहले टेस्ट आठ टेस्ट अपलोड किए जा चुके हैं Nexus GS की प्रोफाइल पर। तो आप लोग गूगल पर Nexus GS लिखेंगे तो वहाँ पे आपको Facebook profile, YouTube channel, Telegram channel, इसका इंस्टाग्राम, हर एक चीज़ आपको गूगल पर ही मिल जाएगा। तो फेसबुक पे आप सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। और यूट्यूब पे आपका एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारे के सारे जो आठ टेस्ट हो चुके हैं वो सारे के सारे आपको एक साथ मिल जाएंगे। चलिए पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पहले क्वेश्चन पे आते हैं, लिखा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना का उद्देश्य प्रस्ताव कब पारित किया गया था। तो होपफुली बहुत इजी क्वेश्चन है तो सभी को आता होगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का जो उद्देश्य प्रस्ताव है वो आपका 22 जनवरी 1947 को पारित किया गया था। डेट इंपॉर्टेंट है, 22 जनवरी 1947, मतलब ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है या फिर गलत है। तो इस तरह के क्वेश्चन आते रहे हैं आपके एग्जामिनेशन में। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था से संबंधित, आपातकालीन व्यवस्था से संबंधित, विधायी शक्तियों के वितरण से संबंधित। तो ये चैप्टर आपके एग्जामिनेशन के लिए भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है इसके बारे में। तो फिलहाल विधायी शक्तियों का जो वितरण है वो भारतीय संविधान में कनाडा के संविधान से लिया गया है, बाकी सारे के सारे सही हैं। तो इस पॉइंट को चाहे तो आप नोट भी कर लीजिएगा। विधायी शक्तियों का वितरण जो है वो कहाँ से लिया गया है, तो भारतीय संविधान में कनाडा से लिया गया है। इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी। देखिए मूल संविधान में केवल आठ अनुसूचियां थी। बाद में हुआ ये कि विभिन्न संवैधानिक संशोधनों के द्वारा चार अनुसूचियां और बढ़ाई गईं और इस प्रकार वर्तमान में कुल अनुसूचियों की जो संख्या है वो बारह है। और ये अनुसूचियां जो हैं वो कई बार Nexus GS की प्रोफाइल पर अपलोड की गई हैं। लगातार राज्य व्यवस्था से, ज्योग्राफी की एन सी आर टी से और पॉलिटी के टॉप 500 क्वेश्चंस की सीरीज चलाई जा रही है, जो कि Nexus GS की फेसबुक प्रोफाइल, यूट्यूब चैनल सब पर अपलोड की जा रही है। तो आप लोग इस जो आपका टाइम मिला है लॉकडाउन का, उसका अच्छे से लाभ ले सकते हैं। इन प्रश्नों को हल करके अपनी तैयारी को और बेहतरीन कर सकते हैं। चलिए, तो कितने थे? आठ थे। नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 पे, भारतीय संविधान में संघ और राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का सुनिश्चित बंटवारा किस अनुसूची में मिलता है। देखिए भारतीय संविधान में संघ और राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का जो सुनिश्चित बंटवारा है वो आपका सातवीं अनुसूची में मिलता है। इसमें तीन सूचियों का प्रावधान है, संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची के बारे में। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? सी ऑप्शन इसका सही होगा।
नेक्स्ट पॉइंट है, कौन सा अनुच्छेद उपाधियों का अंत से संबंधित है? देखिए आर्टिकल जो 18 है वो आपका उपाधियों के अंत से संबंधित है। आर्टिकल 15 जो है धर्म, जाति, लिंग या फिर जन्म स्थान के भेदभाव को निषेध करता है। आर्टिकल 16 जो है वो सार्वजनिक पदों पर नियुक्ति के संबंध में सभी नागरिकों को समान अवसर प्रदान करता है। आर्टिकल 17 अस्पृश्यता के अंत की व्यवस्था करता है। ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा, मतलब आर्टिकल नंबर 18 सही होगा। नेक्स्ट है, संसद किससे मिलकर बनती है? तो अगर इसके बारे में बात करें तो संविधान का जो आर्टिकल 79 है उसके अनुसार संसद राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा से मिलकर बनती है। ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर इसमें सी सही होगा। नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या होती है, कितने होती है? अगर इसके बारे में बात करें तो राज्यसभा में कुल 250 सदस्य होते हैं, 250। इनमें 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, जिन्हें साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष अनुभव प्राप्त हो। शेष 238 सदस्य जो होते हैं राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं, मतलब ऑप्शन नंबर सी होगा। अभी हाल ही में जो सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश रहे थे उनका चयन किया गया था। इसी प्रकार से 12 सदस्यों को राष्ट्रपति जैसे मनोनीत करते हैं तो उनको मनोनीत किया गया था। तो उसके बाद काफ़ी ज़्यादा भूचाल मचा, लेकिन उस भूचाल के बाद कोरोना वायरस आ गया, जिसकी वजह से ये लैमलाइट उतना नहीं पा पाया। तो फिलहाल ये थोड़ा सा आ, मीडिया में आ गया था और ये आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है कि अभी हाल ही में किस राज्यसभा सदस्य को चुना गया है या फिर आपका मनोनीत किया गया है, इस टाइप से आप देख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लाइमलाइट हुआ था ये। नेक्स्ट है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता जो करता है वो लोकसभा अध्यक्ष करता है। आहूत करने का जो अधिकार होता है वो राष्ट्रपति साहब को होता है, मतलब ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट है, निम्न कथनों पर विचार करिए। रक्त एक संयोजी ऊतक है। एक स्वस्थ मनुष्य में रक्त का कुल परिमाण जो परिमापण जो होता है वो करीब पाँच छः लीटर होता है। मानव हृदय में दो कक्ष होते हैं और इसके अलावा जो ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, केवल एक और दो, केवल एक, दो, तीन, तीनों सही। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो रक्त जो है एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होने वाला एक गाढ़ा चिपचिपा लाल रंग का द्रव्य एक जीवित ऊतक होता है। मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग सेवन से एट परसेंट होता है। अतः एक सत्तर किलोग्राम भार वाले स्वस्थ वयस्क मनुष्य के शरीर में लगभग पाँच से छः लीटर रक्त होता है। मानव हृदय में करीब चार प्रमुख कक्षों में विभाजित होता है। दो ऊपरी कक्षों को दायां तथा बायां आलिंद या फिर एट्रियम कहते हैं, जबकि दो निचले कक्षों को दायां व बायां निलय या वेंट्रिकल कहते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? सी ऑप्शन सही होगा, मतलब एक और दो दोनों। नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं।
इसके पहले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएँ तो हम लोग बात कर लेते हैं जो हमारा नेक्स्ट बैच है। तो जैसा कि सभी को पता है कि 2015 से Nexus GS कोचिंग जो है लगातार चल रही है और UPPCS prelims 2020 प्लस समीक्षा अधिकारी 2016 का जो री एग्जामिनेशन होना है, तो पहले तो ये थर्ड मई को होना था, तो अभी थोड़ा सा डिले हो गया है। तो इन दोनों बैच को पढ़ाया जा रहा है और डेमो लिखकर हमारे WhatsApp number seven zero eight zero five four triple zero one पर भेज दीजिए। इस बैच से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी और निश्चिंत होकर इस बैच में एडमिशन आप ले सकते हैं। जो समीक्षा अधिकारी का अभी रिसेंट में रिजल्ट आया है उसमें हमारे यहाँ से दो फाइनल सिलेक्शन हुए हैं। तो बहुत ईजिली वे में आपको किस तरह से पढ़ना है और क्या-क्या नहीं पढ़ना है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। एक दिन में आ, कितनी चीज़ें आपको पढ़नी होती हैं, किन पॉइंट्स को आपको ज़्यादा फोकस करना है, किन पॉइंट्स पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है, कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं जिनको आपको डीप पढ़ना है, कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं जहाँ पे आप नॉर्मल रीड करके भी जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है ये आपको क्लास में बताया जाता है, क्योंकि बुक्स देखिए सभी को पता होती है, बस ये है कि उन बुक्स में आपको क्या पढ़ना है और कितना याद रखना है। अब जो एग्जामिनेशन हो चुका है वो इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आपको कितना याद है, क्योंकि माइनस मार्किंग लगी हुई है हर एक परीक्षा में। तो होपफुली सभी को ये बात बहुत अच्छे से पता होगी। तो माइनस मार्किंग लगी है तो आपको एग्जैक्ट चीज़ें आनी चाहिए और आपकी जितनी बेहतरीन प्रैक्टिस होगी वो आपके लिए उतना बेहतर होगा। तो लगातार प्रैक्टिस कराई जा रही है यूट्यूब चैनल पर। इसके अलावा जो हमारा प्रोफाइल है, जो जो बैच चल रहा है, तो उसमें तो आपका रेगुलर रेगुलर बेस पे आपका टेस्ट होते हैं। तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर विजिट कर सकते हैं seven zero eight zero five four triple zero one. इस बैच से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। निम्न कथनों पर विचार करिए। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रक कोशेरोजू केस सॉरी कसेरू रज्जु में होता है। मेडुला जो आपका मानव मस्तिष्क का भाग है, जो आपका निगरण और उल्टी का नियमन करता है। एक चीज़ और समझ लीजिए कि बायो का जो पोर्शन है वो आपके एग्जामिनेशन में ज़्यादा पूछा जाता है फिजिक्स और केमिस्ट्री की अपेक्षा अगर बात करें तो। शरीर में जो प्रतिवर्ती क्रियाएं होती हैं उनका नियंत्रण कसेरुकु रज्जु मतलब स्पाइनल कॉर्ड द्वारा होता है। प्रतिवर्ती क्रिया द्वारा ही हम पैरों में कांटा पर पड़ने पर पीछे ओर खींच लेते हैं। मानव मस्तिष्क के विभिन्न भागों के द्वारा मनुष्य की सभी गतिविधियों का संचालन तथा नियमन किया जाता है। मेडुला ओब्लांगेटा ही भोजन निगरण, उल्टी, हृदय स्पंदन की दर और प्रबलता, खांसने, छींकने इत्यादि का नियमन केंद्र होता है। मतलब ऑप्शन नंबर सी ही सही होगा, एक और दो सही होगा। नेक्स्ट है, मानव के श्वेत रक्त कणकों कणों में आ, का व्यास होता है लगभग, तो कितना होता है ये आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए सही है, Zero point zero zero seven. Next है सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये क्वेश्चन है, पत्तियों के छिद्र जिनके द्वारा जल द्रव के रूप में कभी-कभी बाहर निकलता है उन्हें कहते हैं, तो जलरंध्र बोलते हैं। हिंदी इंग्लिश में इसको बोला जाता है हाइडेथोड। तो ये आपका एक प्रकार का छिद्र है जो आमतौर पर एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। एपिडिस्मर्म या फिर आपका लीफ मार्जिन में छिद्रों के माध्यम से पानी को गुप्त रखता है। ये जलीय पौधों की पत्तियों में आ, होते हैं, जैसे कि राननकुस फुलेंटिस तथा शुष्क आवास पाए जाने वाले शाकी पौधों की पत्तियों में, जैसे कैम्पगुना इत्यादि पौधों में। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर इसका ए सही होगा। नेक्स्ट है, क्वांटम ऑप्टिक्स मैक्स प्लांक संस्थान कहाँ है? तो जर्मनी में म्यूनिक के निकट गार्शिंग में स्थित है क्वांटम ऑप्टिक्स मैक्स लॉन्ग संस्थान। ये आपका लेजर किरणों से संबंधित विश्व का अग्रणी संस्थान है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी गैसें उत्कृष्ट गैस कहलाती हैं? क्लास में इसके बारे में बहुत बार डिस्कस हुआ है नोबल गैस के बारे में। तो helium, neon, argon, krypton, xenon तथा रेडॉन अक्रिय गैसें हैं। ये गैसें उत्कृष्ट धातुओं जैसे प्लैटिनम और गोल्ड के समान मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं तथा इसमें रासायनिक क्रियाशीलता का अभाव है, अतः इन्हें उत्कृष्ट गैस या फिर नोबल गैस कहते हैं। मतलब ऑप्शन नंबर क्या सही होगा? ऑप्शन नंबर इसमें ए सही होगा। नेक्स्ट है, एसिटिलीन से रिलेटेड है। एसिटिलीन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। इसका वेल्डिंग उद्योग में प्रयोग होता है या प्लास्टिक निर्माण हेतु एक कच्चा माल है। कैल्शियम कार्बाइड और पानी के मिश्रण द्वारा इनकी सुगमता से प्राप्ति होती है। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा, मतलब सारे के सारे सही होंगे। तो ये था जो UPPCS प्रीलिम्स का टेस्ट नंबर नाइन और इन जो भी टेस्ट आपको कराए जाते हैं यूट्यूब पे, तो उन सारी की सारी चीज़ों का पीडीएफ जो है वो लगातार आपका क्लास ग्रुप में दिया जाता है। तो पीडीएफ तो नहीं दिया जा सकता इसी वजह से, और लेकिन अगर आप चाहें तो इस क्वेश्चंस को बहुत ईजिली नोट कर सकते हैं और जितने भी क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, टेस्ट में कराए जाएंगे, वो आप ये बहुत अच्छे से देख सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं इस टाइम पे रिलेट ज़रूर कर रहे होंगे, इसी वजह से उनको टेस्ट पेपर में डाला जाता है और वो कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन के लिए ओरिएंटेड होते हैं। तो UPPCS prelims test number nine के लिए इतना ही। और इसके अलावा ज्योग्राफी की एन सी आर टीज़ चलाई जा रही है Nexus GS की प्रोफाइल पर, पॉलिटी टॉप 500 क्वेश्चंस की सीरीज चलाई जा रही है और जो भी चीज़ें चलाई जा रही हैं वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको Nexus GS के फेसबुक प्रोफाइल से मिल सकता है। ऑलमोस्ट ट्वेल्व थाउजेंड प्लस उसमें फॉलोअर्स हैं, आप देख सकते हैं। यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं और जो हमारा इंस्टाग्राम पेज है उसको देख सकते हैं। तो हर एक जगह पे आप इवन गूगल पे भी लिखेंगे तो आपको Nexus GS आपको हर एक जगह पे मिल जाएगा। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.